Hi friends, welcome on our YouTube channel CAREER TUTOR. My name is Sunderpal और आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं letter to a Japanese friend. ये हमारा literary criticism जो है, literary theory and criticism के अंदर एक टॉपिक है letter to a Japanese friend. और ये जो लेटर जो है ये टेंथ जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को लिखा गया था। टेंथ जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को लिखा गया था। सो टेंथ जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को लिखा गया था, यानी कि लगभग लगभग ये जो लेटर है वो चालीस साल पहले लिखा गया था। तो फोर्टी ईयर्स लेटर इसको लिखा गया था, इसको चालीस साल पहले लिखा गया था। तो ये जो लेटर है ये किसने लिखा? ये jaquessderidda ने लिखा। किसको लिखा? तोशिहिको इज़ुत्सु, जो कि जापान यूनिवर्सिटी के क्या हैं, प्रोफेसर हैं। तो हम इस लेटर के अंदर इन्होंने जो deconstruction वर्ड है उसके बारे में इन्होंने बात की है कि deconstruction जो है प्रोफेसर तोशिहिको ने इनसे पूछा कि मैं आपका कोई वर्क ट्रांसलेट कर रहा हूँ, किस, किसका? jaquessderidda का। तो उनसे पूछा कि आपके एक थ्योरी के अंदर एक वर्ड जो आया है जिसका नाम deconstruction है, और इस deconstruction को मैं अपनी भाषा यानी कि Japanese language के अंदर उसको ट्रांसलेट कैसे करूं सही से। तो वो पूछते हैं कि आप मुझे सही से इसका जवाब दीजिए ताकि मैं आपका जो deconstruction वर्ड है उसका सही से ट्रांसलेशन जापानी language के अंदर कर सकूं। अभी चालीस साल पहले लेटर क्यों लिखा गया? क्योंकि उस टाइम, आज के टाइम तो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है, टेक्नोलॉजी है, आज के पास हम मेल कर सकते हैं, मगर उस टाइम ये चीज़ें नहीं होती थी, और होती भी थी तो बहुत लिमिटेड लोगों के पास ही ये टेक्नोलॉजी होती थी। आज के टाइम में तो लेटर लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम फ़ोन घुमाते हैं और या फिर हम मेल डाल देते हैं तो एक सेकंड के अंदर पहुंच जाता है। तो ये लेटर जो है ये लगभग लगभग फाइव पेजेस का है। तो आपको ये समझ में आ गया कि उस टाइम टेक्नोलॉजी नहीं थी इसलिए उन्होंने लिखा, और वो कंफ्यूज थे एक वर्ड deconstruction को लेकर के। तो ये jaquessderidda कौन है? आपको ये पता चल गया कि तोशिहिको इज़ुत्सु है, ये जापान यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, और ये लेटर लिखने वाले कौन है? ये jaquessderidda है। jaquessderidda के बात करें तो इनका लाइफ स्पैन जो है उन्नीस सौ तीस से लेकर दो हज़ार चार तक रहा है, यानी कि ये रिसेंटली अभी ही डेथ हुई इनकी दो हज़ार चार में। अब ये कौन है? ये French philosopher हैं, और ये French philosopher हैं, ये फ्रांस से बिलोंग करते हैं। तो जापान और फ्रांस यानी कि language का अपना, अपनी language के अंदर खुद का एक अपना ही वजूद होता है। जैसे हम कहें कि प्यार, प्यार एक वर्ड है, लेकिन अगर हम इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो ये वर्ड मिलता है लव। अगर हम इसको जापानी language के अंदर ट्रांसलेट करेंगे तो इसको कोई बोलते हैं, कोई। तो लेकिन जो प्यार जो है ये हमारी लैंग्वेज के अंदर, हिंदी लैंग्वेज के अंदर प्यार जो वर्ड है ये अपने आप में बहुत महत्व रखता है और ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन और रिलेशन टू रिलेशन। तो ऐसे हमारा जो प्यार वर्ड है इसको दूसरी लैंग्वेज के अंदर अगर हम सुनते हैं तो इतना मज़ा नहीं आता। तो वैसे ही इन्होंने Deconstruction वर्ड को ट्रांसलेट किया है। तो आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है क्योंकि ये लेक्चर जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। So without wasting your time let's start. ये jaquess deridda कौन है? French philosopher हैं। हम इनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ये French philosopher, ये जो jaquess deridda हैं, ये अपना एक कंसेप्ट देंगे, अपना एक टेक्स्ट बताएंगे कि एक वर्ड देंगे जो Deconstruction theory में दिया है। तो हम इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। Develop the philosophy of deconstruction. Jaquess deridda ने क्या किया? डेवलप किया क्या? Philosophy of deconstruction which ही यूटिलाइज्ड, और इन्होंने इसको यूज कहाँ किया? In a number of text. यानी कि इन्होंने एक डेवलप किया philosophy of deconstruction jaquess deridda ने और उसको यूटिलाइज किया in a number of text. यानी कि काफ़ी सारी इन्होंने बुक्स लिखी हैं, एसेज लिखे हैं, इन्होंने पब्लिक, इन्होंने पब्लिक प्रेजेंटेशन दी है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बंदे हैं। And which was developed through, और ये ये फिलोसफी ऑफ Deconstruction है इसको कहाँ से लिया है इन्होंने? Developed through close reading of Ferdinand de Saussure. ये फर्डिनेंड डे सोसोर हैं, ये लिंग्विस्टिक हैं, यानी कि ये भाषा के विज्ञानी हैं और भाषा की स्टडी करने वाले बंदे हैं फर्डिनेंड डे सोसोर। इनकी क्लोज रीडिंग करके इन्होंने क्या लिया है? Philosophy of deconstruction. तो आपको ये यहाँ तक समझ में आ गया। In this, in his career jaquess deridda ने क्या लिखा? ही रोट 40 बुक्स। इन्होंने लगभग 40 बुक को पब्लिश किया है। हंड्रेड्स ऑफ नॉवेल्स, पैसेज और नॉवेल्स, इन्होंने सैकड़ों नॉवेल्स और पैसेज लिखे हैं। It was based on philosophy. ये जो बुक्स हैं और जो पैसेजेस हैं ये फिलोसफी पे बेस हैं, लिटरेचर पे बेस हैं, लॉ के ऊपर बेस हैं, एंथ्रोपोलॉजी के बेस पर बेस हैं, लिंग्विस्टिक के ऊपर बेस हैं। सो एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है? एंथ्रोपोलॉजी का मतलब होता है कि close study of human being, यानी कि ह्यूमन बीइंग की स्टडी क्या है कि how human being originate, कि ह्यूमन बीइंग का उत्थान कैसे हुआ, उसका ओरिजिन कैसे हुआ है, सो वो कहलाता है एंथ्रोपोलॉजी। दूसरा है लिंग्विस्टिक, कि भाषा कैसे काम करती है, भाषा काम कैसे करती है, भाषा की इंपॉर्टेंस क्या है। तो आपको ये सारा का सारा पॉइंट समझ में आ गया है। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए ताकि आप इसको पढ़ सकें। तो ये आपको कई सारी चीज़ें समझ में आई कि ये जो jaquess deridda है ये वेरी इंपॉर्टेंट लिटरेरी पर्सन है, तो हमें इसकी स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क्स भी लिखे हैं, उसको भी हम जान लेते हैं। jaquess deridda ने काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क लिखे हैं जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। So jaquess deridda was a well known philosopher in his time, यानी कि इनकी डेथ 2004 में हुई है। तो इन्होंने 1930 से लेकर 1904 तक इनका कार्यकाल रहा, इनका टाइम ड्यूरेशन रहा। तो इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है।
तो ये वेल नोन फिलोसोफर थे इन हिज टाइम, यानी कि अपने टाइम के बहुत बड़े फिलोसोफर थे, जैसे फर्डिनेंड डी सोसोर थे वैसे ही। तो his famous works are speech and phenomena, speech and phenomena first work, second है of grammatology and writing and philosophy. So speech and phenomena 1967 में पब्लिश होता है, ऑफ ग्रामेटोलॉजी 1967 में पब्लिश होता है और राइटिंग एंड फिलोसफी 1967 में पब्लिश होता है। तो ये तीनों के तीनों वर्क हैं ये 1967 में पब्लिश होते हैं and these works are very important. एक बात और याद आई मेरे को, ये पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म और पोस्ट मॉडर्न फिलोसफी के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका रोल माना जाता है। Post structuralism, post structuralism and post modernism, post structuralism and post modern philosophy, post modern philosophy के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका नाम माना जाता है। पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट और पोस्ट मॉडर्न फिलोसॉफी के अंदर इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल जो है वो माना जाता है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं कि इन्होंने Deconstruction theory के बारे में क्या बताया है। ये सबसे पहले जो बात करते हैं वो प्रोफेसर इजुत्सु को समझाने की कोशिश करते हैं कि सबसे पहले आप वर्ड को ट्रांसलेट करने से पहले आप किसको समझिए, ट्रांसलेशन को। यानी कि आप वर्ड जो है इसको ट्रांसलेट, ट्रांसलेशन करने से पहले आप ट्रांसलेशन को समझिए। अगर आपको ट्रांसलेशन आपको समझ में आ गया कि ट्रांसलेशन का मतलब क्या है तो आप समझ जाओगे। ट्रांसलेशन के आप अंदर बच्चों आपको पता है कि एक सोर्स language है, एक सोर्स language है और सेकंड टारगेट language है। अब इस सोर्स language से हमें ट्रांसलेट करना है टारगेट language के अंदर। यानी कि जैसे मैंने कहा डॉग, और ये जो डॉग है इसको जापानी language के बोलते हैं इनू। अब ये जो डॉग है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, कुत्ता। संस्कृत में क्या बोलते हैं, सवान। तो ये जो डॉग है इसको पता नहीं है कि डॉग क्या है। मान लीजिए बच्चा है और उसको हम कहें कि क्या आपने कभी डॉग देखा है, तो उसने कहा कि मैंने तो नहीं देखा। तो हम बोलते, बच्चा पूछता है कि डॉग कैसा होता है, तो हम बोलते हैं कि उसके चार टांगे होती हैं, एक पूंछ होता है और एक, तो वो बोलेगा कि बिल्ली जैसा होता है। तो हम बोलेंगे कि बिल्ली जैसा होता है मगर बिल्ली तो नहीं होता। तो वो फिर बोलेगा कि अच्छा तो फिर भैंस जैसा होगा। तो वो हजारों चीज़ें रिलेट कर देता है डॉग के साथ में। अगर जिसको पता नहीं कि डॉग क्या है तो उसके साथ में कैट को ऐड कर देगा, इसके साथ में लायन, लॉयन को ऐड कर देगा, इसके साथ में टाइगर को ऐड कर देगा और बहुत सारे वर्ड्स को। जैसे आपने देखा होगा जैसे एक वर्ड है कि I love you, I love you, इसको आप ट्रांसलेट करना है तो आई लव यू तो किसी को पता नहीं कि आई लव यू क्या मतलब है, तो उसने पूछा कि आई लव यू का क्या मतलब होता है, तो वो बोलेगा कि आई लव यू का मतलब है कि मेरे अंदर आप, मेरे अंदर आपके लिए फीलिंग है, मेरी फीलिंग्स आपके लिए हैं। अच्छा, तो वो कहेगा कि इसका क्या मतलब है कि मेरी फीलिंग्स आपके लिए हैं। तो अब जो इंडिया वाले हैं तो वो तो ये कहेंगे कि एक ऐसा प्यार, एक ऐसा वर्ड है जिसके लिए कोई दूसरा जो आपको करता है वो आपके लिए जान दे सकता है। अच्छा, ऐसा है, तो ये चीज़ें है ना रिलेट करती जाती हैं, मगर उसको वर्ड जो एग्जैक्ट वर्ड है उसको समझ पाना बड़ा मुश्किल है। तो ये यही कहना चाहते हैं कि जो Deconstruction जो है, जो Deconstruction वर्ड है, इसको समझाना, इसको ट्रांसलेट करना इतना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको जो एग्जैक्ट जो चीज़ है वो ये समझाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए एक बार हम फिर से स्टार्ट करते हैं। अब इन्होंने प्रोफेसर तोशिहिको इजुत्सु को ट्रांसलेशन का मीनिंग समझाने की कोशिश की है कि आप ट्रांसलेशन का सबसे पहले तो मीनिंग समझिए, वरना आप इस वर्ड को ट्रांसलेट करने में क्या कर जाओगे, गलती कर जाओगे। तो ये ट्रांसलेशन के बारे में क्या कहते हैं कि it is a process of reworking. Translation क्या है? एक प्रोसेस है reworking text from one language into another. Translation एक प्रोसेस है रिवर्किंग का, तो एक language से दूसरी language में क्या करता है, ट्रांसलेट होता है, to maintain the original message and communication. यानी कि आपको जो ओरिजिनल मैसेज है वो नहीं बदलना चाहिए, आपको जो ओरिजिनल मैसेज है ये नहीं बदलना चाहिए, और आप कुछ भी करो इसका जो भाव है वो वही रहना चाहिए। अगर भाव का बदल गया तो फिर कोई फायदा नहीं है। आप इसको कुछ भी कर कैसे भी ट्रांसलेट कीजिए कोई दिक्कत नहीं है, मगर मेन ट्रांसलेशन का मतलब यही है कि आपका ओरिजिनल मैसेज जो है ये नहीं बदलना चाहिए, मतलब ओरिजिनल मैसेज के ऊपर बात की है। So it is a process of reworking text from one language into another to maintain the original message and communication. और क्या है, इट इज नथिंग बट क्या है ये ट्रांसलेशन का मतलब है transformation, because equivalence is impossible. Equivalence is impossible. मान लीजिए जो घ-, आप हैं और आपके घर में चार पांच मेंबर और भी हैं, तो आपकी जो वैल्यू है वो आपकी जगह है, यानी कि आप दूसरे के ना तो कोई दूसरा वैल्यू आपकी बढ़ा सकता है ना घटा सकता है। आपकी वैल्यू आपका वजूद जो है वो आप ही हैं। यानी कि मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, सो मेरे पढ़ाने का वजूद मैं ही हूँ, मेरे से कोई बेहतर पढ़ा सकता है, मेरे से कोई बहुत अच्छा पढ़ा सकता है, मेरे से थोड़ा सा कम अच्छा पढ़ा सकता है, यानी कि मैं जो हूँ वो मैं ही हूँ, आप जो है वो आप ही हैं, और तीसरा जो बंदा है वो तीसरा ही है। यानी कि हम कंपेयर कर सकते हैं किसी को, मगर सेम एग्जैक्ट नहीं हो सकता। तो वो यही कहते हैं कि हम जो Deconstruction वर्ड है इसका एग्जैक्ट मीनिंग नहीं दे पाएंगे, हम इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे। यानी कि मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, कोई दूसरा बंदा आके यही टॉपिक पढ़ाने लग जाए, तो वो एक सब्सटीट्यूट है, वो मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ। वो हो सकता है कि वो मेरे से बहुत बेहतर पढ़ा दे, मेरे से बहुत अच्छा पढ़ा दे, और हो सकता है मेरे से थोड़ा सा उस जिसको अगर एक्सपीरियंस कम है तो वो मेरे से अच्छा नहीं पढ़ा पाएगा। तो ये यही चीज़ को जोर दे रहे हैं कि आप किसी वर्ड को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, मगर आप एग्जैक्ट मीनिंग जो है उसका सेम मीनिंग आप नहीं दे सकते दूसरी language के अंदर। तो यही बोल रहे हैं कि आपका ओरिजिनल मैसेज जो है वो आपका सेम रहना चाहिए, उसका अर्थ नहीं, अर्थ का अनर्थ नहीं होना चाहिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइनें हैं और इन लाइनों को हम वन बाय वन करके समझते हैं, और यहाँ से हमें Deconstruction का रियल में मीनिंग निकल के आएगा कि jaquessderidda ने प्रोफेसर तोशीहिको को क्या बताया Deconstruction के बारे में। It is impossible to determine fixed meaning in a text. It is impossible to determine fixed meaning in a text. यानी कि ये बहुत मुश्किल है कि एक टेक्स्ट के अंदर एक वर्ड को डिटरमाइन करना कि इसका क्या मतलब निकलेगा। ये बहुत मुश्किल है कि एक वर्ड को टेक्स्ट के अंदर, लाइनों के अंदर उस व-, एक, एक सिंगल वर्ड का मीनिंग क्या निकलेगा। अगर आप देखें ध्यान से तो कोई भी एक वर्ड का मीनिंग नहीं निकल, निकल पाएगा। वो डिपेंड करता है सिचुएशन टू सिचुएशन, वो किस वर्ड किस वे के अंदर लिखा गया है। यानी कि अगर उस वर्ड का सही से मीनिंग जानना हो तो वो हमें इनर स्ट्रक्चर से उसके भाव को समझ के पता चलेगा। इन्होंने पहले ही बताया कि आप है ना, ट्रांसलेशन का मतलब यही है कि ओरिजिनल मीनिंग जो है वो सेम रहना चाहिए। आप वर्ड को कैसे भी ट्रांसलेट करें कोई दिक्कत नहीं है, मगर जो भाव जो है उस वर्ड का, उन लाइनों का जो भाव है वो सेम रहना चाहिए। तो यही कहते हैं कि जो इंटरनल स्ट्रक्चर है, इंटरनल जो स्ट्रक्चर है उससे पता चलेगा कि उसको वो क्या कहना चाहता है, उस वर्ड को किस वे में ट्रांसलेट किया गया है। कभी कभार हम बोलते हैं, हम बोलते किसी अच्छे के लिए हैं, मगर दूसरे वाला उसको नेगेटिव वे में ले जाता है। तो ऐसे ही इन्होंने लिखा है कि हो सकता है इन्होंने कोई अच्छे वे में लिखा हो ये वर्ड Deconstruction, मगर सामने वाला उसको नेगेटिव ले जाए। तो ये पर्सन टू पर्सन क्या करता है, डिपेंड करता है।
सो, ये इम्पॉसिबल है to determine fixed meaning in a text. अब देखिए मीनिंग इज नॉट फिक्स्ड, यही बात आ गई कि एक बात के कई सारे अर्थ हो सकते हैं। जैसे गॉड, जैसे गॉड है, इसके कई सारे अर्थ हो सकते हैं। तो गॉड हमारी, जैसे फोन लैंग्वेज के अंदर तो गॉड है, हमारे लिए भगवान है। गॉड वो भी हो सकता है जिनने बहुत, आप मेरे लिए तो भगवान बराबर हैं। अब भगवान बराबर है लेकिन भगवान तो नहीं है। और ऐसे बहुत सारे बाबा भी हैं जो भगवान बन के बैठे हैं, मगर क्या वो भगवान है? नहीं है, क्योंकि वो तो एक सुपर पावर है, एक यूनिवर्सल पावर है, एक डिवाइन पावर है, मगर वो ऐसा है नहीं, लेकिन हम उनको मान बैठते हैं। तो ऐसे ही बोलते हैं कि meaning is not fixed and can be endlessly interpreted, यानी कि एक वर्ड को आप हजारों तरह से आप क्या कर सकते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं। Meaning is not fixed and can be endlessly interpreted. आप इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं, आप अलग-अलग वे से आप इसको यूज कर सकते हैं। Deconstruction is not, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, deconstruction is not a method and it can be, it can, it can not be transformed into one. Deconstruction is not a method, deconstruction क्या नहीं है, एक मेथड नहीं है, and it can not be transformed into one, और ना इसको क्या कर सकते हैं आप, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, ना ही आप इसे चेंज कर सकते हैं, और ना ही ये कोई मेथड है। It is an ongoing process. क्या है फिर deconstruction? Ongoing process. Deconstruction is not a method and it can not be transformed into one. आप इसको ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते। It is an ongoing process of interrogation. और ये क्या है, एक निरंतर प्रक्रिया है, किसकी? इंटरोगेशन की, क्वेश्चनिंग करने की, जांच पड़ताल करने की। ये इंटरोगेशन क्या होता है, जांच पड़ताल करना। तो ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है इंटरोगेशन, जांच पड़ताल करने की। Concerned with the structure of meaning itself, यानी कि ये तो आपको जब इंटरोगेट करोगे, जब आप छानबीन करोगे कि इस लाइनों का क्या भाव है, तो उसके हिसाब से उस वर्ड का क्या बन जाएगा, मीनिंग चेंज हो जाएगा। उसी के हिसाब से आप मेरे लिए भगवान बराबर हैं, तो यहाँ पर भगवान है नहीं, चेंज हो गया कि वो हो सकता है कि वो बहुत नेक इंसान हो, हो सकता है उसने उसकी मुसीबत में बहुत ज़्यादा हेल्प की हो। तो ये क्या है, इंटरोगेटिंग प्रोसेस है। क्या है, इंटरोगेटिंग प्रोसेस है। फिर से पढ़िए, deconstruction is not a method and it can not be transformed into one, it is an ongoing process of interrogation concerned with the structure of meaning itself. आगे देखिए, ही एक्सप्लेन्ड, jaquessderidda ने क्या लिखा, in letter to a Japanese friend, deconstruction is neither, is neither analysis nor critic. ना तो एनालिसिस करने की चीज है, ना क्रिटिक करने की चीज है, ये तो क्या है, ongoing process of interrogation, ongoing process of interrogation process. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चलिए हम थोड़ी सी डिस्कस और करते हैं।
तो रियल में मज़ा आ रहा होगा आपको, क्योंकि ये जो टेक्स्ट है ये एक लिंग्विस्टिक ने लिखा, एक फिलोसोफर ने लिखा है, इसको अंडरस्टैंड करना बहुत मुश्किल काम है, मगर फिर भी हमने मेहनत करके इस चीज़ को बार-बार इस चीज़ को अंडरस्टैंड करके रीड करके हमने कुछ इंपॉर्टेंट लाइनें आपके लिए निकाली हैं। तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करिए। फाइनली ये अपना कंक्लूजन देते हैं Deconstruction theory के ऊपर कि ये Deconstruction आप कैसे करें। Deconstruction is not an act और एन ओपनिंग और एन ऑपरेशन। Deconstruction क्या नहीं है, is not an act और एन ऑपरेशन। ना तो एक्ट है और ना ऑपरेशन है, ना एक्ट है और ना ऑपरेशन है। Deconstruction is not an act और an operation, it takes place everywhere. It takes place everywhere. ये हर जगह होता है language के अंदर। जब भी आप language को ट्रांसलेट करोगे तो उसमें से उसका सब्सटीट्यूट उठाया जाता है। तो वो Deconstruction का मीनिंग जो है वो इंटरनल स्ट्रक्चर को देखते हुए वहाँ से एक मीनिंग उसके बराबर का लिख दिया जाता है कि इसका ये मीनिंग हो सकता है। तो एक गैस किया जाता है, यानी कि हमें सिर्फ और सिर्फ जब हम ट्रांसलेशन करते हैं उसके अंदर एक ही चीज़ को माइंड में रखना है, वो है original message should be convey in the translation. Original message should be convey, your structure doesn't matter. आपका कोई मैटर नहीं करता आप स्ट्रक्चर कौन सा कैसे बना रहे हैं, आप सब्जेक्ट को पहले ला रहे हैं या ऑब्जेक्ट को पहले पहले ला रहे हैं, कैसे भी करें। जैसे these clothes are being, my clothes are being washed, my clothes are being washed, मेरे कपड़े धोए जा, जा रहे हैं। My clothes are being washed, my clothes are being washed by my mother, मेरे कपड़े धोए जा रहे हैं, मेरी मदर मेरे कपड़े धो रही है। तो आपके कपड़े, मेन चीज़ है कि आपके कपड़े धोए जा रहे हैं और वो कौन धो रहा है कोई मैटर नहीं करता। तो वैसे ही आपका ओरिजिनल मैसेज जो, मैसेज जो है वो कन्वे होना चाहिए। So it takes place everywhere, it doesn't require. और Deconstruction क्या रिक्वायर नहीं करता, डिलिब्रेशन और कॉन्शियसनेस, यानी कि आप ज़बरदस्ती उसका मीनिंग ट्रांसलेट करने की कोशिश मत करो अपने हिसाब से, जो मीनिंग निकल रहा है उसका ओरिजिनल मैसेज कन्वे कर दो, बस इतना ही है। डिलिबरेटली और कॉन्शियसनेस ये भी रिक्वायर नहीं करता। Rather it is a potential exist within our structure. और जो वर्ड का जो मीनिंग है वो कहाँ पर एग्जिस्ट करता है, in our structure of meaning, exist within our structure of meaning, यानी कि जो स्ट्रक्चर है उसी के अंदर क्या है, मीनिंग है। आप उसको अपनी तरफ से वैल्यू ऐड करने की कोशिश मत करो, जो टेक्स्ट है उसी के अंदर वहाँ पर ही आपको मीनिंग मिलेगा और उसी को आपको रख देना है। Deconstruction does not aim.
Deconstruction does not aim to provide answer. Deconstruction का मतलब ये भी नहीं है कि आपको आंसर प्रोवाइड करे और to support any one particular claim, ना तो ये आंसर को क्लेम कर सकता है और ना ही सपोर्ट करेगा। Deconstruction क्या है? Very important point, deconstruction is impossible, it itself is indeterminate. ये खुद ही इनडिटर्मिनेट है, खुद ही ये इम्पॉसिबल है, ये खुद ही अनस्टेबल है। क्या है ये? अनस्टेबल, स्टेबल नहीं है, अनस्टेबल है। So deconstruction is impossible, it itself is indeterminate. Last point देखिए, very important point, the ongoing questioning that keeps our minds open to the idea that have that there may there be alternative, sorry, there be alternative views and understanding of the meaning. The ongoing questioning that keeps our mind, जब हम ये क्या है, ऑनगोइंग प्रोसेस है, जब हम माइंड में उस चीज़ को ऑनगोइंग रखेंगे, उसको जारी रखेंगे, उसकी इंटरोगेशन करेंगे, उसकी जांच पड़ताल करेंगे, ओपन द आइडिया, तो हमारे को एक आइडिया मिलेगा that there be alternative views and understanding of the meaning, यानी कि कोई अल्टरनेट निकल के आएगा हमारे पास कि इसका ये कहना चाहता है और हम उसको ट्रांसलेट कर देंगे, यानी कि ये ऑनगोइंग प्रोसेस है। तो ये एक Deconstruction theory जो jaquessderidda की है और इन्होंने लेटर लिखा प्रोफेसर तोशीहिको इजुत्सु। तो मैंने तो इसको ट्रांसलेट कर दिया है। I hope you would like this video. If you like this video please share and subscribe our channel. So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।